महाराष्टर के नांदेड में औध्योगिक और क्रिशी विकास की सडके माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी के नेत्रित्व में महाराष्टर के नांदेड शहर को उच्च गुणवत्ता वाली सडकों से जोड़ा जा रहा है जो एक साथ मंदिर, मस्जिद और गुरुद्वारे के लिए प्रसिद्ध है यहां NH 50 पर नांदेड से जलकोट, NH 161 एपर कुंद्राल से वज्जर, भोकर से सरसम और NH 61 पर बारसगाम से रहाटी के बीच पेवड शोल्डर के साथ चार लेन की कुल 196 किलोमीटर लंबाई वाली सडकों का निर्माण किया गया है 1368 करोड रुपिये की लागत से बनने वाली इन तमाम सडकों में कई बड़े और छोटे पुल भी शामिल है वही तालाबों का गहरी करण होने से पानी में व्रिद्ध हुई है जिससे सिंचाई और बेजल की बेहतर व्यवस्था हो पाई है इस सडकों के निर्माण से मराठ वाड़ा क्षेत्र से करनाटक और तेलंगाना तक का सफर कम समय में आसानी से पूरा किया जा सकता है साथ ही माहूर गड़ स्थित रेणुका माता मंदिर का सफर आसान हो जाएगा वहाँ पर स्काई वॉक समेत लिफ्ट का निर्माण किया जा रहा है जिससे व्रिध और दिव्यांग जनों को सुविधाएं बढ़ जाएंगे साथ ही श्रद्धालों के लिए पार्किंग, रेस्तरां, प्रसाधन जैसी बुन्यादी सुविधाओं का बेहतर प्रबंधन किया जा रहा है वही रतनागिरी से नागपुर के बीच चार लेन वाली 652 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण होने से कोंकर्ण, पश्चिमी महराष्ट्र और मराठ वाड़ा क्षेत्र के बीच बेहतर कनेक्टिविटी हो जाएगी इन सबसे नांदेड में पवित्र होटल मंदिर, सिखों के तीर्थ स्थल हुजूर साहिब और कंधार किला तक जाना बहुत आसान हो जाएगा इससे एक तरफ परेटन बढ़ेगा तो दूसरी तरफ और द्योगिक और क्रिशी उत्पादों को मंदि तक पहुँचाना बहुत आसान हो जाएगा जाहिर है कि इससे स्थानिय लोगों के लिए रोजगार का स्रिजन होगा